Hello students, welcome back to all of you. Important topics और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की जो सीरीज़ हमने स्टार्ट की थी फर्स्ट ईयर के हम अलजेब्रा बुक के कंप्लीट कर चुके हैं। अब हम स्टार्ट करेंगे थर्ड सेमेस्टर और partial differential equation से हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। अभी सितंबर लगभग आप ये समझिए कि जा चुका है, ट्वेंटी हो गया है और ट्वेंटी सितंबर। एंड अभी जो आपके पास टाइम है अक्टूबर नवंबर, बस आप इतना ही टाइम मान के चलो, क्योंकि दिसंबर में एग्ज़ाम्स स्टार्ट हो जाते हैं। टू मंथ्स में भी आप अपने एग्ज़ाम्स के लिए बहुत अच्छे से तैयारी कर सकते हो। ऐसा कुछ भी नहीं है कि अभी केवल दो मंथ रहते हैं तो मैं पढ़ नहीं पाऊँगा या पढ़ नहीं पाऊँगी, या फिर इतनी अच्छी तैयारी नहीं हो पाएगी जिससे हम हंड्रेड परसेंट स्कोर कर सकें। बिल्कुल आप कीजिएगा, हम आपके साथ डिस्कस करेंगे कौन से चैप्टर्स इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, और ये सब मैं आपको हरियाणा यूनिवर्सिटीज़ के अकॉर्डिंग बता रही हूँ। जो आउट ऑफ हरियाणा स्टूडेंट्स जो इस वीडियो को देखेंगे तो प्लीज़ आप अपने यूनिट वाइज कंटेंट मैच कीजिए, तभी आपके लिए ये यूज़फुल होगा। सभी स्टूडेंट जो भी यहाँ पर पढ़ रहे हैं BA/BSc, जो सेमेस्टर के क्लासेस यहाँ पर हम प्रोवाइड करवाते हैं आपके लिए, जितने भी मैं बुक्स यहाँ पे करवा रही हूँ सबकी पीडीएफ Telegram चैनल पर अवेलेबल कराई गई है, और ये Telegram चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर आप सर्च कर सकते हो BA/BSc maths by Anju Sangwan, वहाँ पर आपको सभी बुक्स की पीडीएफ्स मिलेंगी। और जो भी आप बुक पढ़ रहे हो, आपके पास जो एक्सरसाइजेस के क्वेश्चंस हैं वो आपको सॉल्व मिलेंगे। सेकंड थिंग, अगर आपको, क्योंकि अभी हम इम्पोर्टेंट टॉपिक्स के साथ साथ इम्पोर्टेंट जो क्वेश्चंस हैं जो आपके एग्ज़ाम के लिए इम्पोर्टेंट हो सकते हैं, सेमेस्टर एग्जाम्स की हम बात कर रहे हैं, है ना, तो उनको अगर आपको एक यूनिट से ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव या थर्टी क्वेश्चन इस टाइप से अगर आपको देखने हैं हर यूनिट वाइज, तो आप New Era Maths application download कर सकते हो। थर्ड सेमेस्टर के कंबाइंड कोर्स में जा करके partial differential equation folder open कीजिए, फ्री ऑफ कॉस्ट वो सभी क्वेश्चन आप वहाँ से ले सकते हैं। आज हम बात कर रहे हैं कि यूनिट वाइज हम आपको क्वेश्चंस स्टार्ट करेंगे करवाना, जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक होंगे विद बेसिक और जो हमारे क्वेश्चंस का सोल्यूशन रहेगा, जहां पर हम कंप्लीट सोल्यूशन करवाएंगे क्वेश्चन का। क्योंकि अगर मैं एक आध क्वेश्चन भी लास्ट में छोड़ देती हूँ, ऐसी कैलकुलेशन जो स्टूडेंट कर सकता है उसमें भी कमेंट आ जाता है कि मैम प्लीज़ क्वेश्चन कंप्लीट करवाइए, तो जो भी क्वेश्चन हम करेंगे वो कंप्लीट करेंगे। आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि आपके जो सिलेबस में चैप्टर्स हैं वन टू नाइन चैप्टर्स, ये आपके पास यूनिट वाइज कैसे कैसे हैं और किस टाइप से आप अभी अगर अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करते हो तो दिसंबर एग्जाम्स के लिए खुद को प्रिपेयर कर सकते हैं फॉर गेटिंग हंड्रेड परसेंट मार्क्स। ठीक है, कुछ ऐसे चैप्टर मैं बताऊंगी जो आपको ज़्यादा मतलब उन पर ध्यान नहीं देना है, उनको आप थोड़ा सा लाइटली ले सकते हो। फर्स्ट यूनिट आपकी कवर होती है फर्स्ट थ्री चैप्टर से, यूनिट फर्स्ट।
ठीक है, यूनिट फर्स्ट अगर में अगर थ्री चैप्टर्स हैं तो आप फर्स्ट और सेकंड चैप्टर अच्छे से कर लीजिए, थर्ड चैप्टर को आप छोड़ दीजिए। 99% चांसेस होते हैं कि दो चैप्टर से आपका एक क्वेश्चन कंप्लीट कवर हो जाएगा। ठीक है, अगर आपने थर्ड चैप्टर पढ़ लिया है या फिर रिवीजन के टाइम आप पढ़ना चाहते हैं, थोड़ा बहुत देखना चाहते हैं, ऐसे नहीं करना है। आप अभी अगर जो कर रहे हो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से करो, मतलब दो चैप्टर तो आपको ऐसे करने हैं कि उनमें से आपका कोई भी क्वेश्चन छूटना नहीं चाहिए। और जो अभी हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, कल से ही सीरीज स्टार्ट हो जाएगी, जो थर्ड चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे उसमें हम कंप्लीट मेथड भी डिस्कस करेंगे, तो वो क्वेश्चन भी अगर आप कर लेते हो तो डेफिनेटली आपका जो इंपॉर्टेंट मेथड्स हैं थर्ड चैप्टर में है तो बहुत अच्छे अच्छे मेथड्स। और आपको ये भी बता दें कि जो ये partial differential equation है या फिर आपने फर्स्ट ईयर में पढ़ा था ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन, ये आपके बीएससी के साथ साथ एमएससी में भी बहुत ज़्यादा काम आने वाले हैं। अगर आप आगे जा कर के कोई एस्टेट या फिर आ, किसी भी स्टेट का फॉर टीचर के लिए अगर आप आ, कोई भी वैकेंसीज निकलती है और आप फॉर्म भरते हो और रिटन एग्ज़ाम होता है तो पीडीई और ओडीई में से डेफिनेटली क्वेश्चन पूछे जाते हैं और सबसे ज़्यादा इन्हीं में से आते हैं। तो मैं तो यही कहूँगी कि आपका एक बार के लिए अगर सिलेबस कंप्लीट होता है तो बहुत ज़्यादा अच्छी बात है। ओके, और ये जो कंप्लीट सिलेबस आप देख रहे हो इसके लिए आप New Era Maths application download कर सकते हो और फुल ऑफ कोर्स जो कंप्लीट कोर्स है वहाँ पर आप कर सकते हैं। सभी चैप्टर्स हमने वहाँ पर करवाए हैं और स, स, पूरा का पूरा सिलेबस रिकॉर्डेड फॉर्म है। और क्योंकि आपके लिए एग्जाम्पल्स ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पता है ना, एग्जाम्पल्स एक्सरसाइज के क्वेश्चन से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आपको एग्जाम्पल्स तो करने ही करने हैं। और हमने कोर्स में भी एग्जाम्पल सभी करवाए हैं, इसके साथ साथ एक्सरसाइज के क्वेश्चंस भी आपको मिलेंगे। चलिए देखते हैं नेक्स्ट is next unit आपके पास आती है फोर्थ और फिफ्थ चैप्टर से। Fourth chapter is the most important chapter of this partial differential equation. Linear partial differential equation of second and higher orders, partial differential equation with variable coefficient reducible to equation with constant coefficient. ठीक है, ये होमोजेनियस इक्वेशन यहाँ पे बनेगी और इसको आपको कन्वर्ट करना है इस चैप्टर की जो क्वेश्चंस हैं इनमें, और फिर आपको सॉल्व करना है। मतलब हमें वेरिएबल जो कोएफिशिएंट होगा वेरिएबल होगा, कांस्टेंट में चेंज करना है। तो यहाँ से आप फोर चैप्टर तो करोगे ही करोगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट। और मैं नहीं कहूँगी कि आप यहाँ पे पांचवा चैप्टर छोड़िए, आप अगर इसके एग्जाम्पल I think six seven ऐसे ही कुछ एग्जाम्पल है, सेवन है पता नहीं एट है, तो अगर ये आप ये भी कर लेते हो फिफ्थ चैप्टर के ओनली एग्जाम्पल एग्जाम्पल तो भी आपके लिए सफिशिएंट रहेंगे। ठीक है, तो एग्जाम्पल्स आप इसके कर सकते हो। मतलब आप फोर्थ और फिफ्थ चैप्टर में से जो बच्चा केवल पास होना चाहता है वो केवल फोर्थ चैप्टर करे, जो अच्छे मार्क्स लेना चाहता है वो फिफ्थ चैप्टर भी करे, एग्जाम्पल्स तो डेफिनेटली।
सिक्स चैप्टर में देखिएगा classification and canonical form of second order linear partial differential equation. यहाँ पर, अ, सिक्स चैप्टर से आपका पूरा यूनिट कवर होता है। कितना इंपॉर्टेंट चैप्टर है ये, है ना। और इसमें, अ, सिक्स, अ, सिक्स चैप्टर में आई थिंक फाइव एक्सरसाइजेज हैं। हाँ जी, फाइव एक्सरसाइजेज हैं। और इनमें से अगर आप एक एक्सरसाइज लास्ट की स्किप कर देते हैं तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, यानी कि चार एक्सरसाइज अगर आपने अच्छे से कर लिया ना तो सिक्स चैप्टर आपका कंप्लीट है, ठीक है। और जो बच्चा केवल पास होना चाहता है और थोड़ा सा रिस्क लेना चाहता है तो शुरू की थ्री एक्सरसाइजेस कर लो, six point one, six point two, six point three, यहाँ से भी आपका क्वेश्चन नाइन्टी नाइन परसेंट चांसेस हैं कि कंप्लीट हो जाएगा, कवर हो जाएगा, ठीक है। लेकिन, अ, जो हम इम्पोर्टेंट, अ, जो क्वेश्चन डिस्कस करेंगे वो भी आपको डेफिनेटली करने हैं, ओके। चलिए जी, next six of second order partial differential equation and Cauchy's problem, और ninth is method of separation of variables, wave, heat and Laplace equation. यहाँ से, अ, अगर मैं आपको सही सही बताऊं तो नाइन चैप्टर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप नाइन चैप्टर कर लेते हो तो प्रोबेबिलिटी है कि यहाँ से आपका एक क्वेश्चन कवर हो जाए कंप्लीट। लेकिन ये रिस्क केवल वही बच्चे लें जो केवल पास होना चाहते हैं, जिनको अच्छे मार्क्स लेने हैं वो थ्री में से दो चैप्टर तो करोगे ही करोगे, एट्थ और नाइन्थ कर लेते हो तो जरा सा भी रिस्क आपके पास नहीं रहेगा। और अगर सेवेंथ और एट्थ करते हैं तो यहाँ से भी पॉसिबिलिटी है कि क्वेश्चन कवर हो जाए, लेकिन ये हम श्योर नहीं कह सकते क्योंकि थोड़ा सा, अ, डिपेंड करता है चैप्टर की लेंथ पर, उसमें कितना कंटेंट है। आप देखिएगा तो नाइन्थ चैप्टर में जितना कंटेंट है उतना सेवन और एट्थ में भी बनकर नहीं होता है। मतलब नाइन्थ चैप्टर में जो सिलेबस आपको दिया गया है वो लेंथ ही है comparison to seven plus eight chapter, ठीक है। तो अगर आप एट्थ और नाइन्थ करते हो तो बहुत अच्छी बात है। और आपको बता दूं कि सेवन्थ मुंगेज मेथड से शॉर्ट क्वेश्चन डेफिनेटली बन सकता है। अब इसके साथ साथ शॉर्ट क्वेश्चंस भी आपको करने होंगे, क्योंकि पूरा एक क्वेश्चन जिसमें कंपलसरी क्वेश्चन जो होता है, जिसमें आप कुछ भी नहीं छोड़ सकते हो, जितने पार्ट आपको दिए जाएंगे आपको करने पड़ेंगे, वो भी आपको इन्हीं चैप्टर्स में से मिलने वाला है। और जल्दी ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी आपको कंप्लीट करवाए जाएंगे। तो पहले हम जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं उन्हीं में हम इम्पोर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चंस भी अपलोड करेंगे। तो किसी भी स्टूडेंट को सिलेबस से रिगार्डिंग कोई भी क्यूरी है कॉल कर सकते हो nine four one six nine four one nine eight two WhatsApp number and eight zero five three six double three four double three, यहाँ पर भी आप कॉल कर सकते हैं। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिएगा। जो बच्चा केवल पास होना चाहता है या फिर जो अच्छे मार्क्स लेना चाहता है, दोनों के अकॉर्डिंग मैंने सिलेबस डिस्कस किया है।
फिर भी अगर लगता है कि आपको कि मुझे तो केवल पासिंग मार्क्स ही चाहिए, मुझे ज़्यादा तामझाम नहीं चाहिए, सिर्फ पासिंग मार्क्स आ जाएं, 35% आप क्राइटेरिया मान के चलो, 33 पर मत जाओ। अलग अलग यूनिवर्सिटीज़ का अलग अलग जो इवेल्युएशन है, कहीं 35 है, कहीं 33 है, तो आप 35 सबके लिए मान के चलो, है ना। और अच्छा करो तो 40% ले लीजिए, ठीक है। तो दो यूनिट अगर आप करते हो कंप्लीट, दो unit, first second and fourth chapter, यहाँ से आपके दो क्वेश्चन कंप्लीट होंगे, ठीक है। और इसके लिए अगर आप सिक्स चैप्टर के यानी कि हाफ 6.1, 6.2, 6.3 कर लेते हो तो आपका पास होने का सही सही जुगाड़ हो जाएगा। इससे ज़्यादा सिलेबस आपको नहीं करना पड़ेगा अगर केवल आपको पासिंग मार्क्स चाहिए, अगर आपको आगे जा कर के मैथ्स की ज़रूरत नहीं है और आपको केवल यहाँ पर 33% लेने हैं, 35% लेने हैं। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। ये वीडियो को प्लीज़ सबके साथ शेयर कीजिएगा। Bye, take care.